स्वागत करते हैं दोस्तों आपका हमारे इस नए वीडियो में। दोस्तों आरआरबी ने एनटीपीसी भर्ती को लेके जो फॉर्म फिलअप का डेट है उसके लिए नोटिस जारी कर दिया गया है, यानी कि फॉर्म फिलअप जो है आपका अब यहाँ पे 14 सितंबर 2024 से स्टार्ट हो जाएगा और इसकी अंतिम तिथि यहाँ पे दिया गया है 13 अक्टूबर 2024। अब दोस्तों बताना चाहता हूँ जो नए कैंडिडेट है अभी अभी कक्षा 10 या 12 पास किए हुए हैं, तो ये एनटीपीसी है क्या? तो यहाँ पे देखेंगे नॉन टेक्निकल पॉपुलर कैटेगरीज दिया गया है, यानी कि इसमें कोई भी आपको टेक्निकल डिग्री की आवश्यकता नहीं है। आप नॉर्मल जो है कक्षा 10 12 या तो ग्रेजुएट हैं तो आप इसको भर सकते हैं। अब जैसा कि दोस्तों यहाँ देखेंगे दो टाइप से भर्ती निकाली गई है, एक तो है ग्रेजुएट पोस्ट, उसके बाद एक है अंडर ग्रेजुएट पोस्ट। तो यहाँ पे देखेंगे जो ग्रेजुएट पोस्ट है इसका मतलब जो लोग ग्रेजुएशन किए हुए हैं वो लोग इस फॉर्म को भर पाएंगे। जो ग्रेजुएशन पोस्ट है यहाँ पे देखिए chief commercial cum ticket supervisor का पद है। टोटल यहाँ पे जो इसकी वैकेंसी है वो देखने को आपको मिल जाएगी। 1736 पोस्ट यहाँ पे दिया है। आयु 18 से लेकर 36 और जो मेडिकल स्टैंडर्ड है बी टू लेवल का है, यानी कि जब इस यहाँ देखेंगे स्टेशन मास्टर का भी है, गुड्स ट्रेन मैनेजर है, junior account assistant cum typist का भी पद है और सीनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट का भी पद है। यहाँ से आपको सैलरी देखने को मिल जाएगी कितना यहाँ पे इंटीरियर पे यहाँ पे है। मेडिकल स्टैंडर्ड देखने को मिल जाएगा, आयु आपको देखने को मिलेगा कि कितना से कितना आयु होना चाहिए और जो टोटल पद है वो आपको यहाँ से देखने को मिल जाएगी। दोस्तों ये हो गया ग्रेजुएट पोस्ट, यानी जो जो ग्रेजुएशन किए हैं वो लोग इसको भरेंगे और इसकी डेट जो है 14/9/2024 से स्टार्ट हुआ है और 13 अक्टूबर 2024 तक ये भरा जाएगा। अब चलते हैं अंडर ग्रेजुएट पोस्ट के बारे में समझ लेते हैं थोड़ा सा। अब दोस्तों यहाँ देखेंगे जो अंडर ग्रेजुएट पोस्ट के बारे में दिया गया है इंपॉर्टेंट डेट, तो यहाँ पे 21/9/2024 से फॉर्म फिलअप इसका स्टार्ट हो जाएगा अंडर ग्रेजुएट पोस्ट का और इसकी अंतिम तिथि है 20/10/2024। और दोस्तों यहाँ देखेंगे जो यहाँ पे वैकेंसीज है किस पद के लिए निकाला गया है अंडर ग्रेजुएट पोस्ट के लिए, तो यहाँ पे देखिए कमर्शियल कम टिकट क्लर्क का है, अकाउंट क्लर्क कम टाइपिस्ट का है, जूनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट का है और ट्रेंस क्लर्क का है। यहाँ पे आपको पे लेवल देखने को मिलेगा और जो इनिटियल जो पे आपका है वो देखने को मिलेगा। मेडिकल स्टैंडर्ड देखिए इस टाइप का होना चाहिए। उसके बाद जो आयु आपका है कितना से कितना बीच में रहेगा वो देखने को आपको मिल जाएगा। टोटल वैकेंसीज यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी। दोस्तों वैकेंसी भले ही कम निकाली गई हो लेकिन इसको बाद में चल के आगे बढ़ाया भी जा सकता है। अब यहाँ देखेंगे आयु की जो आपकी गणना होगी वो यहाँ पे 1/1/2025 को होगी, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ देखेंगे मेडिकल जो स्टैंडर्ड है वो किस टाइप का होना चाहिए, तो देखिए यहाँ पे कोड दिया गया है जैसे medical standard A minus two, A three, B two, C two. तो यहाँ पे दिया गया है किस टाइप का मेडिकल स्टैंडर्ड होना चाहिए, तो यहाँ से आप इसको पढ़ सकते हैं।
अब दोस्तों एग्ज़ाम जो आपका होगा कंप्यूटर बेस्ड यानी सीबीटी एग्ज़ाम होगा। और फीस की बात करें तो फॉर्म भरने में जो फीस लगेगा तो यहाँ पर दिया गया है फॉर ऑल कैंडिडेट, यानी कि जो जनरल और ईडब्ल्यूएस के कैंडिडेट हैं, ओबीसी के कैंडिडेट हैं, उनका पाँच सौ रुपये का फ़ीस लगेगा। और लेकिन जब आप एग्ज़ाम में जो है बैठ जाएंगे, एग्ज़ाम दे देंगे आप, तो आपका चार सौ रुपये रिफ़ंड हो जाएगा आपके बैंक अकाउंट में। यहाँ देखेंगे जो कैंडिडेट हैं एस सी एस टी के, एक्स सर्विसमैन या दिव्यांग या फीमेल जो कैंडिडेट होंगे, उनका दो सौ पचास रुपये फ़ीस है। और जब एग्ज़ाम में आप दे बैठेंगे, एग्ज़ाम दे देंगे, तो आपका दो सौ पचास रुपये रिफ़ंड कर दिया जाएगा आपके अकाउंट में। उसके बाद दोस्तों नीचे बढ़ेंगे तो यहाँ पर जो वेबसाइट है पार्टिसिपेट कर रहे हैं, जैसे कि जोन वाइज यहाँ पे अहमदाबाद, चेन्नई, मुजफ्फरपुर, ये सब जो है वेबसाइट दिया गया है। अब दोस्तों यहाँ देखेंगे नोटिस यहाँ पे ख़त्म हो चुका है। तो जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ थी इसमें मैं आपको बता दिया हूँ। आप इसको डाउनलोड करके भी इसके वेबसाइट से आप इसको पढ़ सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। तो दोस्तों जैसे ही फॉर्म लाइव होगा, कैसे फॉर्म को फिल करना है उसमें मैं वीडियो लेके आ जाऊँगा, हर एक जानकारी बताऊँगा किस टाइप से फॉर्म भरना है, आप जो इसमें जाति आय लगाएंगे या फ़ोटो लगाएंगे, सारी गाइडलाइन उसमें जो होगा वो सारी चीज़ मैं आपको बताऊंगा फॉर्म फिलअप के बारे में। तो चैनल को अभी से सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। अब आए दोस्तों, thank you for watching.